और आज 370 हटने के बाद पिये मोदी का जम्मू में पहला दौरा और ग्राउंट पर नीरज पार्टि बॉदूदे वहां से उन्होंने एक रिपोर्ट भेज़ी है आपको देखनी चाहिए राश्टी पंचायद दिवस है और मैं इस समय हूँ सामा जिले के पल्ली गाओं जहां पर आप देख सकते हैं यह पंचायद घर पल्ली है यह मॉडल विलेज है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यहीं आने वाले हैं थोड़ी देर में इसी पंचायद घर में विजि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राश्टी पंचायदी दिवसकारकरम को संबोधित करेंगे और देश के हर गाओं की पंचायद को यहां से संबोधित करेंगे इस मॉडल विलेज में तमाम चीज़ें यहां पर दरसाई गयी हैं खासकर आप देख सकते हैं कि यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां आएंगे और इस पंचायद बहुन का निश्चन करेंगे तो उनको यह सारी चीज़ें दिखाई जाएंगी तो यह अपने आप में दरसल यह दर्शाने की कोशिश है कि पंचायदी राज विवस्ता में पंचायद का महत्त्य क्या हो अब बेसिकली मॉडल विलेज है और पल्ली गाउं को यह बताने कोशिश की गई है कि कैसे एक गाउं अपने आपको खुद को सबर बना सकता है इस्टैंड कर सकता है केमरेमन रभीस पांडे के साथ नीरज पांडे वीपी निउस पल्ली तो सांबा के पल्ली गाउं से नीर के पास लेकर के चलते हैं नीरज आज जम्मू को कई परियुजनाओं की स्वागार्भी पीम देने वाले हैं जी बिल्कुल सिखा मैं आपको बता दूँ कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी थोड़ी देर में इसी पल्ली गाउं में आने वाले हैं सामा के लिए जम्मू के लिए ये एक मॉडल विलेज है और आज जब प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी जब आएंगे तो इसी पंचाइत भवन पल्ली में विजिट करेंगा विजिट करने के बाद ठीक इसके बगल में चुकी हली पैड भी बना है तो उस हली पैड में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी और चुकी इस गाउं में आपको दिखाते हैं चुकी ये पल्ली गाउं है और पल्ली गाउं को क्यों चुना गया इसके पीछे भी बहुत बड़ा कारण है पल्ली गाउं को इसलिए चुना गया क्योंकि सामभा जिले में अपने अपने मॉडल विलेज है एक गाउं में सारी विवस्था हैं हो सकती है यानि कि अच्छा स्कूल हो पंचायत घर हो लोगों को पीने की ब्यवस्था हो पानी पीने की ब्यवस्था हो आने जाने के के ट्रांस्पोर्टेशन की पीअगया अब चुकि पीम आ रहे है इस गाउं में इस गाउं के लिए बड़ी बात है तो बकतरवन गाडियां आप देखсьकते हैं बड ow को मैं दिखाता हूँ कि चुकि यह जहां पर हम हैं यह most sensitive zone है इसलिए तमाम गाडियां और पुलिस की बहुत सारी बेवस्था है बगल से VIP gate है यहां से आप देख सकते हैं यह VIP gate बना गया है यहां से जो सारे बड़े मंत्री और जो सारे बड़े VIP हैं वो इस gate से यहां से भेज जा रहा है उनका बकाइदा पासिस देखे जा रहे हैं पासिस देखे जाने के बाद उनको छोड़ा जा रहा है चुकि ठीक इसके पीछे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन जहां से होगा वो ब्लॉक है तो यह अपने आप में पल्ली गाओं के लिए और समुचे जम्मू के लिए बड़ी बात है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी करें धाई साल बात जब 370 जब से खत्म हुआ उसके बात वैसे तो दो बार आ चुके हैं जम्मू कस्मीर लेकिन दोनों बार दीपावली के मौके पर जवानों से के साथ उन्हों दीपावली बनाने के लिए आया थे लेकिन यह पहला सारवजिनी कारकरम में सरकारी जिसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र बोधी आ रहे हैं और प्रधान मंत्री नरेंद्र बोधी यह करेंगे उनकी राइ जानेंगे और किस तरीके से वह खुश हैं यह अपने अंदर्शकों तक पहुचाएंगे ABP News आपको रखे आगे